अस्थमा एक ऐसी समस्या है जो संबंध रखती है आपके लंग्स से, आपके एयरवे से, एयर पैसेज। इसमें व्यक्ति का जो एयरवे है वो नैरो हो जाता है, जो एयर पैसेज है वो नैरो हो जाता है, जिसकी वजह से व्यक्ति को सांस लेने में तकलीफ होती है। एडिशनली म्यूकस ज़्यादा बनता है, जिसकी वजह से भी व्यक्ति को सांस लेने में तकलीफ होती है, क्योंकि जो कैपिलरी लेवल पर जो लंग्स में छोटी छोटी धमनियां होती हैं उनके लेवल पर जो गैस का एक्सचेंज होता है वो ठीक से हो नहीं पाता, तब व्यक्ति को सांस लेने में तकलीफ, घुटन जैसी समस्याएं होने लगती हैं। अब कई बार ये समस्या होती है किसी एलर्जन की वजह से, जैसे कई लोगों को पॉलन से एलर्जी होती है, कई लोगों को घर में बनते खाने की किसी धुएं से, किसी मसाले से एलर्जी हो सकती है। कई बार इंडस्ट्रियल एलर्जी होती है, किसी व्यक्ति को किसी वर्किंग साइट पे जाने में किसी केमिकल के धुएं की गंध की वजह से समस्या हो जाती है, तो वेसोकंस्ट्रिक्शन हो जाता है, जो आपकी आर्टरीज हैं या कहें तो जो सांस की नलियां हैं वो सिकुड़ जाती हैं। अब रहा प्रश्न कि आप इस सबसे छुटकारा कैसे पा सकते हैं, आप दूर कैसे रहेंगे अस्थमा से, तो उसके लिए ये वीडियो आज का आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आप जान सकते हैं ऐसी ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस, कुछ ऐसे प्रिकॉशन जिन्हें फॉलो करने से आप ये सबसे बच सकते हैं। तो इस वीडियो को अंत तक ध्यान से देखिए, समझिए और अपने जीवन में इन इन ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस की प्रैक्टिस करिए। चैनल को सब्सक्राइब करिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं आपका physiotherapist nutritionist doctor Abhinav Chaturvedi, Rooprani health care, Shastripuram road, Agra से। जो सबसे पहला ब्रीदिंग टेक्निक आपको यूज़ करनी है अस्थमा की समस्या को दूर रखने के लिए, उसमें आप यूज़ करेंगे अनुलोम विलोम। पर उससे पहले आपको करना है सूर्य भेदन और चंद्र भेदन। आपका राइट नॉस्ट्रिल होती है सूर्य नाड़ी और लेफ्ट नॉस्ट्रिल होती है चंद्र नाड़ी। आप पहले केवल राइट साइड से ही सांस को लेंगे, इनहेल करेंगे, राइट साइड से ही सांस को निकाल लेंगे अर्थात एक्सहेल करेंगे। ये करने के पश्चात आप लेफ्ट साइड से आरंभ करेंगे, लेफ्ट से ही सांस को लेंगे, लेफ्ट से ही सांस को निकाल लेंगे। अब ये कैसे करना है, इसके लिए हाथ की मुद्रा बनाइए इस प्रकार से। आप लेफ्ट नॉस्ट्रिल को क्लोज कर लीजिए, केवल राइट नॉस्ट्रिल से ही कंट्रोल्ड वे में आप ब्रीदिंग करेंगे। आराम से आपकी ये ब्रीदिंग होगी। ध्यान रखें दूसरे हाथ को योग मुद्रा में करके अपने घुटने पर प्लेस कर दीजिए कुछ इस प्रकार से। मेरुदंड को अर्थात अपनी जो बैक है उसको स्ट्रेट रखिए, आराम से बैठिए और अब ये प्राणायाम करिए। कोशिश ये करनी है कि आप जितने समय में सांस को लेते हैं उतने ही समय में सांस को निकालेंगे। इसके 10 राउंड्स करिए। इसके पश्चात आप करिएगा चंद्र भेदन। इसमें आपको लेफ्ट नॉस्ट्रिल को ओपन कर देना है, राइट को बंद करना है। अभी हम लेफ्ट नॉस्ट्रिल से ब्रीदिंग करेंगे, इनहेल एंड एक्सहेलेशन।
आपने देखा हमने एक कंट्रोल्ड वे में ब्रीदिंग को करा, इससे आपके लंग्स पे कोई नेगेटिव इफेक्ट नहीं पड़ेगा। जैसा हमने कहा कि वैसोकंस्ट्रिक्शन वगैरह होता है वो नहीं होगा, बल्कि उल्टा उनकी स्ट्रेंथ बढ़ेगी, वो स्ट्रांग हो जाएगा, तो आगे जाके आपको समस्याएं नहीं होंगी। इसके पश्चात आप करेंगे अनुलोम विलोम। इसमें राइट नॉस्ट्रिल से सांस को लेंगे, लेफ्ट से निकालेंगे, फिर लेफ्ट नॉस्ट्रिल से सांस को लेंगे और राइट से निकालेंगे। तीन पार्ट होते हैं, पूरक, कुंभक और रेचक। Breath inhale, breath hold, exhale. अभी हम आपको सिर्फ इनहेल और एक्सहेल बता रहे हैं, सिर्फ उन्हीं का प्रयोग करिए, इसी से आपको बहुत फायदा होगा आपकी अस्थमा की समस्या में। कैसे करना है आइए देखिए। हाथों की मुद्रा, दूसरा हाथ ध्यान मुद्रा में, घुटने पर मेरुदंड सीधा, स्पाइनल कॉलम सीधा रहेगा। रहा सवाल इसे कितनी देर करना चाहिए, क्योंकि आपके मन में ये भी प्रश्न आ रहा होगा, तो इसके लिए आपको ध्यान रखना है कि स्टार्टिंग में आप मिनिमल इनहेल और एक्सहेल टाइम के साथ पांच राउंड्स करिए। अब इसमें एक राउंड जो होगा वो राइट नॉस्ट्रिल से इनहेल करना, लेफ्ट से निकालना, प्लस लेफ्ट नॉस्ट्रिल से ही सांस को लेना और राइट से निकालना, ये एक राउंड है। आपको ऐसे पांच राउंड्स करने हैं। ये पांच राउंड के बाद जब आप परफेक्ट कर लें तब धीमे धीमे आप अपना राउंड कैपेसिटीज़ को बढ़ा सकते हैं। आशा करते हैं आपको अनुलोम विलोम ये प्राणायाम समझ आया होगा। तो वीडियो को लाइक अभी कर दीजिएगा। नेक्स्ट जो प्राणायाम आपको करना है या ब्रीदिंग एक्सरसाइज आपको करनी है वो है कपालभाति के रूप। कई बार ऐसा कहा जाता है कि जिन व्यक्ति को अस्थमा है उन्हें कपालभाति प्राणायाम नहीं करना चाहिए, पर हाँ, आप अगर ध्यान रखें तो आप कपालभाति प्राणायाम कर सकते हैं। किस प्रकार से, आइए सीखते हैं इसको। सबसे पहला ध्यान ये रखना है कि आप जल्दबाजी में कपालभाति नहीं करेंगे। बेसिकली कपालभाति में होता क्या है, कपालभाति प्राणायाम में फोर्सफुल एक्सहेलेशन होता है, इनहेलेशन अपने आप होगा। आपको सिर्फ सांस को बाहर निकालने पर ध्यान देना है, सांस अंदर अपने आप जाएगी। क्योंकि लंग्स के अंदर नेगेटिव प्रेशर क्रिएट होगा तो इनहेल अपने आप हो जाएगा। लोग गलती क्या करते हैं कपालभाति प्राणायाम करते में, जो हमने एनकाउंटर किया हमारी प्रैक्टिस में, वो इनहेलेशन भी फोर्सफुल करते हैं। ये नहीं करना होता, गलत टेक्निक है। एक बार हम दिखाते हैं फिर आप करिएगा। हाँ, इसकी जो करने की स्पीड रहती है वो एक सेकंड में एक स्ट्रोक यानी एक बार के हिसाब से आप करोगे तो मैं निश्चित तौर पर यह कह सकता हूँ कि आपको समस्या नहीं होगी, चाहे आपको किसी भी प्रकार की लंग संबंधी समस्या हो। तब कैसे होगा, आपने पहले सीधे बैठे, हाथ ध्यान मुद्रा में। अब पहले अपने आप को शांत करिए, उसके लिए दो तीन लंबे गहरे सांस लीजिए।
ये हो गया। अब इसके बाद आप करेंगे तो पहले आप सांस को अंदर भर लीजिए। ध्यान ये रखना है कि आपका मुंह अर्थात आपके होंठ आपस में मिले रहेंगे, केवल नेजल ब्रीदिंग होगी, केवल नाक से सांस को फोर्सफुल बाहर निकालेंगे, अंदर अपने आप जाएगी। जो हम प्रेशर लगा रहे हैं सांस को बाहर निकालने के लिए, वो यहाँ नेवल से अर्थात डायफ्राम से कर रहे हैं। यहाँ पे लंग्स में कोई मूवमेंट नहीं आ रहा। आप इसे डायफ्रामेटिक ब्रीदिंग भी कह सकते हैं, जिसमें हम फोर्सफुल एक्सहेलेशन करते हैं और आपकी ब्रीदिंग आराम से हो जाती है। आशा करते हैं आपको ये टेक्निक समझ आ रही होगी। फिर भी वीडियो को पॉज करके एक बार इस टेक्निक को प्रैक्टिस करने की कोशिश करिएगा। अगर आप सफलतापूर्ण कर सकते हैं बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं कर पा रहे हैं तो निश्चित तौर पे किसी योगा इंस्ट्रक्टर के अंडर में जाकर ही ये प्राणायाम को प्रैक्टिस करिए, क्योंकि सही टेक्निक सीखना बहुत ज़रूरी है। गलत करने के नुकसान हो सकते हैं। अब आपको भी अगर, अगर कोई दुविधा है प्राणायाम को लेकर किसी पेन के संबंध में, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में अपनी समस्या कमेंट कर सकते हैं। कई बार क्या होता है कि अगर किसी व्यक्ति को अस्थमा है या नहीं भी, तो उनकी हैबिट क्या बन जाती है, वो अपनी जो ब्रीदिंग मसल्स हैं, जो चेस्ट कैविटी की सेरेटस एंटीरियर है, इंटरकॉस्टल्स है, इनके साथ साथ जो एक्सेसरी मसल्स हैं, ट्रैप्स वगैरह, इनका भी यूज़ करने लगते हैं। क्योंकि आपकी सारी मसल्स वीक होती हैं, तो आपको इनहेल करने के लिए, चेस्ट कैविटी को एक्सपैंड करने के लिए एफर्ट ज़्यादा लगाने पड़ते हैं। ऐसे में वो वीक रह जाती हैं, आप ठीक से ब्रीदिंग नहीं कर पाते। तो इन्हीं सारी मसल्स को स्ट्रॉन्ग करने के लिए एक प्राणायाम है जिसका नाम है भस्त्रिका। सीखते हैं इस प्राणायाम को कि कैसे कर सकते हैं आप भस्त्रिका प्राणायाम। इसके दो तरीके होते हैं। पहला तो ये है कि अपने हाथों को यहाँ रखिए, हाथों पर, और कुछ इस प्रकार से करिए, जिसे करने में कई लोगों को समस्या आ जाती है। पर जो दूसरा तरीका आपको हम बताने वाले हैं वो ठीक रहता है। कैसे करते हैं? हाथों को ऊपर करिए, सांस को लीजिए। यहाँ जब हम हाथों को फोर्सफुली नीचे लेके आ रहे हैं तो हम एक्सहेल कर रहे हैं, हम प्रेशर लगा रहे हैं हमारे चेस्ट वॉल पर कि वो श्रिंक करे, हवा यानी जो एयर है वो लंग से बाहर जाए, ताकि आपका एक्सहेलेशन फोर्सफुल हो, अगर हाथ के जोर पर हो, लंग के जोर पर नहीं हो, तो जो लंग की जो वीकनेस है वो ओवरकम करेंगे आपके हाथ। बट आपको अब भी कोई दुविधा है तो आप वन टू वन कंसल्टेशन हमसे कर सकते हैं इस प्राणायाम को सीखने के लिए, किसी और पेन किसी और पेन के संबंध में। नीचे दिए गए नंबर्स पे कॉल करिए, सुबह आठ से शाम के आठ के बीच में, मंडे टू सैटरडे। अब अगली जो ब्रीदिंग टेक्निक है ये बहुत सिंपल है। करना क्या है, बहुत सिंपल काम है। आपको इनहेल करना है अपनी नोज से और एक्सहेल करना है अपने माउथ से।
इस प्रकार से होगा। इनहेल किया नोज से, एक्सहेल किया अपने लिप्स को पर्स करके, ऐसे। जिस प्रकार से आप फूंक मारते हैं, किसी कैंडल को ब्लो करते हैं, आप ऐसे भी ये कर सकते हैं। इससे जो आपके लंग्स हैं वो रिलैक्स हो जाएंगे। जो कैपिलरी लेवल पर गैसेस एक्सचेंज हो रहा है, जो आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पूरी बॉडी में से लंग्स में आ रहा है जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड है, वो गैस एक्सचेंज होके आपकी एयर में मिल जाएगी और जो ऑक्सीजन आपने इनहेल करी है एयर के साथ में, वो कैपिलरी के थ्रू, गैसेस एक्सचेंज के थ्रू आपके ब्लड में पहुंचकर फिर पूरी बॉडी में सर्कुलेट होने लगेगी। कई बार ऐसे व्यक्ति जिन्हें अस्थमा के साथ बीपी की भी शिकायत होती है, उनके लिए बहुत ही चैलेंजिंग हो जाता है, उन्हें इनहेलर्स वगैरह अपने पास रखने पड़ जाते हैं या बहुत कष्ट उन्हें होता है। तो क्या आपको ध्यान रखना है अपने हाई बीपी की समस्या में, क्या चीज़ें आप कंट्रोल कर सकते हैं, कैसे अपने हाई बीपी को भी रेगुलेट कर सकते हैं, इसके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो अवेलेबल है चैनल पे, जिसका लिंक यहाँ आई कार्ड में हमने ड्रॉप करा है। आप ये वीडियो खत्म करके जाकर को भी देखिएगा और समझिएगा कि कैसे अपना हाई बीपी कंट्रोल कर सकते हैं। नेक्स्ट एक ऐसी एक्सरसाइज है जो आपके शोल्डर मसल्स को साथ लेकर, चेस्ट की मसल्स को साथ लेके आप एक साथ कॉम्बिनेशन में कर सकते हैं, अपने लंग्स की इनहेलेशन कैपेसिटी को बढ़ा सकते हैं। कैसे करना है इसको एक बार देखिए। हाथों को बंद करिए, आगे थोड़ा थोड़ा सा बेंड हो जाइए। ध्यान रखेंगे लोअर बैक को बेंड नहीं करेंगे, सिर्फ अपर बैक को बेंड करना है। सांस को निकाल दीजिए। सांस लेते में पीछे बेंड होंगे, हाथ खुल जाएंगे। सांस को निकालते हुए हाथ की मुट्ठी बनेगी, आगे बेंड होंगे, सांस को निकालेंगे। सांस लेते में नाक से सांस लेंगे और सांस को निकालते में अपने मुंह से सांस को बाहर निकालेंगे। आशा करते हैं आपको ये सभी एक्सरसाइज समझ आई होंगी और अब आप इन्हें अच्छे से परफॉर्म करेंगे। सुबह शाम परफॉर्म करिए, 10 से 15 मिनट अपने आप को दीजिए जिससे आप स्वस्थ हो सके। आपको अगर अस्थमा है तो आप उससे ठीक हो सके। और आपका जो भी व्यूअर्स ये वीडियो देख रहे हैं इन्हें अस्थमा नहीं भी है, बट क्योंकि आज के समय में क्या है कि पॉल्यूशन की समस्या बहुत ज़्यादा है, इसलिए लंग्स की जो कैपेसिटीज़ है वो कम होती जा रही हैं। आपका जो लाइफस्टाइल है बहुत सेडेंटरी है, तो लंग्स की जो कैपेसिटी है वो कम होती जा रही है, लंग्स वीक होते जा रही हैं। तो ये हेल्प करेगा आपके healthy लंग्स को भी और स्ट्रॉन्ग करने का। और ये वीडियो हर व्यक्ति को शेयर करिए, खासकर उन लोगों को जो लोग ज़्यादा पॉल्यूटेड शहर में रहते हैं या जहाँ पर एयर क्वालिटी ज़्यादा ख़राब है। अब बात आती है कि कुछ प्रिकॉशंस भी आपको मैनेज करने चाहिए जिससे कि आपको ये समस्याएं न होने पाएँ।
तो उसके लिए आपको धूल धक्कड़ से बचना चाहिए। आप कोशिश ये करिए कि आप नॉर्मल जो टू प्लाई मास्क है या हद से थ्री प्लाई मास्क है उसे यूज़ करिए जब आप घर से बाहर निकलते हैं तब, इससे कि जो पोल्यूटेंट है वो आपके ब्रीदिंग में नहीं आ पाएगा। जो नेक्स्ट प्रिकॉशन है वो है आपके एलर्जन से बचना। और एक बहुत ही खास बात, एक्टिव और पैसिव दोनों ही तरह की स्मोकिंग से बचिए। ऐसे ही आने वाले अच्छे कंटेंट के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारा जो मोटिव है वो सॉल्व हो सके। आप यूं ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज अपने ज्ञान को बढ़ाते रहिए, क्योंकि जब आपका ज्ञान बढ़ेगा तो आप healthy रहेंगे और जब आप healthy रहेंगे तभी ये Healthy Bharat रहेगा। इस सब के साथ साथ कुछ अच्छी ऐसी healthy हैबिट्स हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए अपनी अपनी लाइफस्टाइल को अच्छा रखने के लिए, तो ये राइट वाला वीडियो जाकर देख लीजिएगा। और आप अपने स्टेमिना को कैसे इंक्रीज कर सकते हैं जिससे आपका ओवरऑल ग्रोथ अच्छी हो जाए, उसके लिए ये लेफ्ट वाले वीडियो को जाकर देख लीजिए। सभी जानकारी आपको प्राप्त हो जाएंगी।